Welcome to class and test. और आज हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में है टेस्ट सीरीज में, और हम लोग का चैप्टर है संविधान की प्रस्तावना। तो सभी लोग अपने अपने स्क्रीन पर आ जाइए और अपने अपने मोबाइल को ऑन कीजिए और टेस्ट देने को तैयार। एवरीवन रेडी? और जो लोग भी ये वीडियो क्लास देख रहे हैं और क्वेश्चंस याद कर रहे हैं, तो क्वेश्चंस याद करने के बाद डाउनलोड डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और वहां पर देखेंगे एक लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करके आप टेस्ट देख करके खुद का एनालिसिस स्वयं करेंगे। अगर रिजल्ट पुअर हो तो फिर से वीडियो क्लासेज करें और पूरा याद रखें और पुनः टेस्ट दें और अपनी रैंकिंग को सुधारें। ओके, क्योंकि कुछ ही दिनों के बाद एक ओपन क्विज कॉन्टेस्ट होने जा रहा है। तो let's start and first question on your screen is this. भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा को आख्या प्रदान की गई है? जवाब देंगे। भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा को आख्या प्रदान की गई है? और सही जवाब आया है, बहुत अच्छा जवाब आया है 94% स्टूडेंट का, प्रस्तावना। यस, प्रस्तावना को उसकी आत्मा को आख्या प्रदान किया गया है। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, वेल डन, ये रहा। संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? जवाब देंगे, संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? मौलिक अधिकार पर, नीति निर्देशक तत्व पर, प्रस्तावना पर, मूल कर्तव्य पर। जवाब दीजिएगा, हरी अप। संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया था? बहुत अच्छा जवाब है, 96% स्टूडेंट्स का प्रस्तावना पर विशेष ध्यान दिया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे स्क्रीन पर, ये रहा। भारत में जनप्रिय संप्रभुता है क्योंकि भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है इन शब्दों से। अब ये बताइए कि भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है किन शब्दों से? ध्यान देंगे और जवाब दीजिएगा आप सभी लोग, जिससे पता चलता है कि भारत में जनप्रिय संप्रभुता है। वेरी गुड, 100% स्टूडेंट्स का कहना है हम भारत के लोग। ओके, सही जवाब है हम भारत के लोग से भारत के संविधान की प्रस्तावना शुरू होती है। और सबमिट, वेल डन। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा, भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है? ऑप्शंस रीड करेंगे और बताएंगे भारत को गणतंत्र क्यों कहा जाता है। चार ऑप्शन से आप रीड कीजिए, हम सही जवाब जो आ रहा है वो बताएंगे।
और जवाब आ चुका है 88 परसेंट स्टूडेंट्स का कहना है यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होता है। तो सही बात है। तो भारत को गणतंत्र इसीलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम बढ़ते हैं और वेरी गुड, अगला क्वेश्चन है भारत है एक। क्या है भारत बताइएगा। भारत है एक, क्या है? वेरी गुड, 100 परसेंट स्टूडेंट्स का कहना है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है भारत। और भारत है एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र। और नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपके स्क्रीन पर आएगा और ये रहा अगला क्वेश्चन, धर्मनिरपेक्ष का अर्थ है। धर्मनिरपेक्ष का क्या अर्थ है जल्दी बताइएगा, हरी अप। और जवाब आया है सभी धर्मों का महत्व स्वीकार करना। 95 परसेंट स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि धर्मनिरपेक्ष का अर्थ है सभी धर्मों का महत्व स्वीकार करना और कंप्यूटर स्क्रीन इसे मोहर लगा रहे हैं। सही जवाब है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन यह रहा, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य क्या है? जल्दी बताइएगा। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य किसी निश्चित धर्म का समर्थन समर्थन नहीं करता है। सही जवाब है 96 परसेंट स्टूडेंट्स का कि भारतीय राज्य किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है। और अगले क्वेश्चंस की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और कंप्यूटर स्क्रीन इस पर मोहर लगाएं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, गणतंत्र होता है। क्या होता है गणतंत्र बताइए। हरी अप, गणतंत्र होता है, यस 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 जवाब आ रहा है और जवाब है राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से न हो। गणतंत्र क्या होता है यह अब आपको समझ में आ रहा है कि राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से न हो, सही जवाब है। और वेल डन। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा, निम्न में से वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था? चलिए बताइए, हरी अप रीड। वे दो शब्द कौन से हैं, वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था? कौन सा है? वेरी गुड, आपके हैं प्रभुत्व संपन्न और लोकतांत्रिक। ये दो शब्द हैं, प्रभुत्व संपन्न और लोकतांत्रिक, जिनका समावेशन बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया था। 89 परसेंट स्टूडेंट्स का कहना है और ये सही जवाब है। और अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? चलिए जल्दी से बताइए।
भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? वेरी गुड, एक प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक गणराज्य के रूप में। वेरी गुड, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो एक प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक गणराज्य के रूप में 91% स्टूडेंट्स का कहना है और ये सही जवाब है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है, क्या अर्थ है? अभी बताए थे। वेरी गुड, 100% स्टूडेंट्स का कहना है कि भारत में वंशानुगत शासक नहीं है, है ना, वंशानुगत शासक नहीं है भारत में, यह भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा। चलिए, निम्न में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? ये चार शब्द दिया है, इसमें से कौन एक नहीं है? यस, 83% का कहना है कि लोक कल्याण भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है। भारत के संविधान की उद्देशिका में प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष तो हैं, ये तीन शब्द हैं, लेकिन ये लोक कल्याण चौथा जो दिया गया है ये नहीं है। तो याद रखेंगे कि भारत के संविधान की उद्देशिका में प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा, कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है, क्या है? जल्दी बताएंगे। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य क्या है? तो 87% स्टूडेंट्स का जवाब आया है कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना, सही जवाब है। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना, और ये सही जवाब है। और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा, भारत को एक गणराज्य प्रमुख मुख्य रूप से माना जाता है क्योंकि, भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से माना जाता है क्योंकि, यस वेरी गुड, यहां राज्याध्यक्ष का चुनाव होता है। 98% स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि भारत को गण, एक गणराज्य मुख्य रूप से इसलिए माना जाता है क्योंकि यहां राज्याध्यक्ष का चुनाव होता है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्न में कौन सा क्रम सही है? ध्यान से पढ़ेंगे, देखेंगे और बताएंगे कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में कौन सा क्रम सही है। हरी अप, जल्दी कीजिए।
Yes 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 yes, very good. और 84% का जवाब आया है। फर्स्ट ऑप्शन यहां दिया गया सही है, सार्वभौम सबसे पहले, फिर सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, जनवादी, गणतंत्र। यह सही क्रम है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में सही क्रम क्या है, ध्यान से एक बार फिर से सुनिए। सार्वभौम, सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, जनवादी, गणतंत्र, याद रखेंगे। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा। संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द सेक्युलर का अर्थ है। सेक्युलर का क्या अर्थ है बताएंगे। यस यस यस, सही जवाब आया है 97% का कि सभी नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता, यही है सेक्युलर का अर्थ। सेक्युलर का अर्थ आजकल बहुत ज्यादा न्यूज में हिट करता है, सेक्युलर सेक्युलर सेक्युलर, है ना, हम सेकुलर दल हैं, हम सेकुलर दल हैं। तो सेकुलर शब्द का अर्थ है सभी नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा। शब्द धर्मनिरपेक्षता भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था, इसके विषय में निम्न में कथनों में कौन सही है? चलिए बताएंगे। धर्मनिरपेक्षता शब्द भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था, इसके विषय में यहां दिया गया दोनों कथन सही है। और ये बताने वाले स्टूडेंट्स हैं 93%। यह वर्ष 1976 में जोड़ा गया था। शब्द धर्मनिरपेक्षता कब जोड़ा गया? 1976 में, और यह बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। ओके, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा सन 1976 में, वर्ष 1976 में शब्द धर्मनिरपेक्षता, शब्द धर्मनिरपेक्षता भारत के संविधान की प्रस्तावना में जोड़ा गया था। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में लिखित हम भारत के लोग से क्या अर्थ निकलता है? बताइए कि भारतीय संविधान में जो लिखा हुआ है शब्द हम भारत के लोग, इससे क्या अर्थ निकलता है? वेरी गुड, जल्दी से बताइए, आ रहा है जवाब। हम्म हम्म। इसका अर्थ हुआ कि संविधान का निर्माण भारत की जनता द्वारा हुआ है। 93% स्टूडेंट्स का सही जवाब आया है, संविधान का निर्माण भारत की जनता द्वारा हुआ है। यह अर्थ है हम भारत के लोग का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है समाजवाद का अर्थ है। चलिए, आजकल यूपी में एक समाजवाद पार्टी है, तो समाजवाद का क्या अर्थ है जल्दी से बताएंगे। समाजवाद का अर्थ है, यस, सही जवाब है सामाजिक न्याय। 90% स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि समाजवाद का अर्थ है सामाजिक न्याय। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
और ये रहा, सामाजिक समता का अर्थ है। सामाजिक समता का क्या अर्थ है, जल्दी से बताएंगे। Yes yes, very good, hurry up. और ये जवाब आया है एटीन एट परसेंट का भेदभाव का अभाव। सामाजिक समता का अर्थ है भेदभाव का अभाव। और अगला क्वेश्चन अब आपके स्क्रीन पर यह रहा। कंप्लीट हो गया हमारा यह exam. Okay, well done, play well play. और नेक्स्ट टेस्ट में फिर हम लोग मिलते हैं। Good bye.